आपने कभी कीडा जड़ी की जड़ी बूटी के बारे में सुना है कीडा जड़ी के फायदे किड्नी के लिए पुनर्णवा गोकश्रू वरून जैसे जड़ी बूटी के बारे में तो सभी ने सुना है लेकिन क्या कीडा जड़ी में lipid lower properties होती हैं जो आपकी अनियमि धड़कन को रोकने में इस्तेमाल कीड़ा जड़ी के फायदे किड़नी के लिए पुनरनवा, बोक्षरू, वरुन जैसे जड़ी बूटियों के बारे में तो सभी ने सुना है कि क्या इतने सारे गुड़ों से भरपूर ये कीड़ा जड़ी हमारी किड़नी के लिए फायदे मंद हो सकती है तो चलिए इस वीडियो में सवाल का जवाब पता करते हैं लेकिन इस सवाल के जवाब से पहले कीड़ा जड़ी के दूसरे स्वास्ते लाब के बारे में जान लेते हैं इसमें सबसे पहले नंबर पर आती हैं हार्ट डिजीज बता दे कि कीड़ा जड़ी में लिपिड लोवर प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपकी अनियमि धड़कन को रोकने में इस्तेमाल की जाती है इसके साथ ही इसमें काडियो प्रोटेक्टिव प्रॉपर्टीज और एंटी ऑक्सेडेंट्स होते हैं जो दिल को स्वस्त रखने में मदद कर सकते हैं इसके सेवन से आप दिल से जुड़ी कई विमारियों से बच सकते हैं वही कीडा जड़ी में एंटी डाइबेटिक प्रॉपर्टीज होती हैं जिसे लेने से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है और बॉडी में इंसुलिन बनता रहता है कीडा जड़ी को डाइबेटिस कंट्रोल करने में बहुत फायदेमन माना जाता है वही जो लोग बढ़ती उम्र के लक्षनों से परिशान हैं उनके लिए बता जड़ी कीडा जड़ी बहुत फायदेमन होती है वही बात कीडा जड़ी के फायदों की कर रहे हैं तो बता दें इसमें anti-cancer properties भी होती है जो cancer cells को बढ़ने से रोकती है बता दें कीडा जड़ी anti-cancer agent की तरह काम करती है कीडा जड़ी में कुछ anti-inflammatory effects होते हैं जो inflammation genes को खत्म करने में मदद करते हैं ऐसे में कीडा जड़ी lungs यानि की फेफडों और अस्तमा के कारण air में आ रही सूजन को भी खत्म करने में मदद कर सकती है वही बात करें आकरी में kidney health की तो बता दें कीडा जड़ी में anti-inflammatory और antioxidant properties होती है ऐसे में इस जड़ी बूटी को kidney से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने में मदद मिल सकते हैं लेकिन इसका सेवन कम ही करना चाहिए क्योंकि कीड़ी के लिए उतनी फायदेमन नहीं मानी जाती तो जैसा की आपने इस वीडियो में जाना की कीड़ा जड़ी जड़ी बूटी जो है आपके स्वास्ते के लिए कितनी फायदेमन नहीं लेकिन अगर आप एक kidney patient है तो इस जड़ी बूटी का सेवन अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करें अगर आपके कोई भी प्रेस्ट ने kidney से लिए तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और निशूल परामर्श प्राप्ट कर सकते हैं